नमस्कार मैं रविश कुमार मैं मौजुद हूँ पैरिस की एक सड़क पर ये बहुत ही केंद्रियस थल है पैरिस का और बहुत-बहुत सुबह है इस वक्त छे भी ढंक से नहीं बजे हैं मेरी कोशिश है कि आपको मैं पैरिस की एक गली का एक चेहरा दिखाता हूं सोलवी सदी से इस शहर को शहर के रूप में देखा जा रहा है बनाया जा रहा है इस शहर ने अपनी यात्रा में बहुत कुछ देखा है मगर फिर भी यहां की विरान गलीयों को भी महसूस करना चाह हम पैरिस को भागती दोडती सुन्दर सजी हुई जिन्दगी की रूप में देखते आएं हैं पढ़ते आएं हैं मान कर चलते हैं कि सब कुछ यहां खुशनुमा हैं लेकिन रात के वक इसकी एक गली में चुप चाप चलने और कैमरा ओन करके बोलने का सुख भी अलग ही है तो यह शहर 19-20 सदी के दौर में बसा होगा इस आधनिक रूप में और यह जो गली है यह शहर के केंदर स्थलों में से एक किसी जगह पर है कुछ लोग जाते हुए दिख रहे हैं हसते हुए आज 14 फरवरी है तो उसके पहले की यह एक सुबह है और हम एक शहर की गली में चुप चाप चल रहे हैं पैरिस की एक सुनसान गली को महसूस कर रहे हैं कभी कभी शहर को उसके जागने से पहले देखना चाहिए हम अकसर भीड़ भाड़ वाली तस्वीरों को पसंद करते हैं मगर उसके सनाटे को महसूस करना चाहिए उसकी गलीों को दूर से देखना चाहिए कि वो इस वक्त कैसा दिख रहा है कैसी दिख रही है और कुछ पोस्टर्स हम दिखा सकते हैं कि यहां आपकी हजामत बनाई जा सकती है और मुझे मालूम नहीं है कि आगे जाना कहां तक जाना सुरक्षित है या नहीं है लेकिन कुछ पोस्टर तो हम देखी सकते हैं चौदा फरवरी का दिन है तो आप देखिए और आप यहां से इस गली से पैरिस को महसूस कीजिए ऐसी ही गली तो आपके अमरिस सर में है ऐसी ही गली तो करूल बाग में भी होगी और ऐसी ही गली जो है वो बनारस में होगी जैसे देखने के लिए ना जाने कहां कहां से लोग आते हैं मगर एक खुबसूरत चीज़ देखिए कि इस गली नुमा सडक पर भी फुटपाद बनाए गए और ये फुटपाद जो हैं बहुत सक्रे हैं मगर पैदल चलने वालों के कोई एक जग़ दी गई है कि आप इस पे पैदल चल सकते हैं और लोग इसका इस्तिमाल भी करते हैं तो फुटपाद बनाने का संबन जगह के होने या नहीं होने से नहीं है फुटपाद तो बनेगा ही बनेगा जिस पर लोग पैदल चलेंगे और बिना इसकी कल्पना के आप किसी और शहर को नहीं जान सकते हैं न देख सकते हैं न ये पैरिस हो सकता है तो इससे पहले कि बह इसकी सुबह में देखते हैं और महसूस करते हैं इस पैरिस को कि कैसा लग रहा है दुकानों में सामान पैक किये जा रहे हैं और ये सब लगता है होम डिलिवरी के की गाडिया हैं और आपको कुछ पोस्टर दिखा रहा हूं जो आज 14 फरवरी के हैं तो आप देख सकते हैं ये वैलेंटाइन डेखते यारी है बहुत ज़्यादा तो नहीं है कुछ चीजों को मैं खुद समझनी स्पाओंगा कि क्या लिखा हुआ है और अब अब आये हैं यहां चार दिनों के लिए फ्रेंट्स सीखने और नहीं सीखने का मैं लोडनी लेना हु आने को तो भारती दो-चार भाशाई और आ जाती तो धन्य हो जाता जिए लेकिन आप ज़रा अकेले चलकर भी तो देखिए वहां आप देख रहे हैं कि यह रिष्ट्रा है और सारी कुर्शियों को एक के उपर एक रख दिया तो हम भी रखते हैं पटपट गंडें पहार तो आप देख सकते हैं कि एक गाड़ी ने मेरा रास्ता ब्लॉग किया है तो आप नस्दिक से भी देख लीजिए कैसे कुर्शियों को बेतर्तीत करीके में भी एक करीका नदर लगता है अक्सर ऐसा होता है जब आप विदेश में होते हैं तो विदेश का हर चीज ही देखिए यह शहर जो है अब धीरे धीरे जाग रहा है जब यह पूरी तरह से जाग जाएगा तब मैं दिखाऊंगा कि किस तरह के धमाके के मूड में रहता है धूम धाम और चल कर देखिए अहां परिस शहर के हम जापान टूपे पता नहीं यह क्या पहुंचा देंगा जापान से बेरू लेकिन ठीक है कोई चीज होगी इनके हैं तो आप दुखाने खुलने लगी हैं लोग पहुंच गए हैं तो भारत में तो अभी दिन चढ़ने लगा होगा और यह जो हग दल के लोग हैं बुलाठी लेके दोडाने लगे होंगे प्रेमियों को खोजने लगे होंगे जाड़ी के पीछे से प्रेमी निकाले जाने लगे होंगे लेकिन इस वक्त जब हम रेकॉर्ड कर रहे हैं पेरिस इन दुश्यंताओं से मुक्त है उसकी अपनी च मैं कई लोगों से पूछ रहा था तो यह पता चला कि सरकार ने उनकी जेब भी काफी धंग से भर दी है तो यह एक वाइन शॉप है और अब इस ब्रैंड के बारे मैं कुछ बताना नहीं चाहता हूं सुरह ने दीजिए और यह लगता है बस टॉप है तो इस जगह पर आके मैं अपनी कहानी सुबह की कहानी खत्म करता हूं जैसे हमने नियॉर्क से आपको दिखाई थी कि यह है जहां बस टॉप है छोटा सा क्यूट सा बनाया है हम लोग भी नकल करते हैं और बनाते हैं स्टील वाली बसे फिर बाद में नेताओं के पोस्टर लग जाते हैं सरकारी योजनाओं के पोस्टर लग जाते हैं पर यहां पर मैप को इस थाई जगह दे दी गई है और ये बसों के आने का समय यहां फ्लैश हो रहा है और ये बैठने की जगह है थोड़ी सी जगह है और ये कोई हीरो साहब लग रहे हैं उधर के पठान कुछ रिलीज हुए हैं और ऐसे तो अपने शारुक साहब भी ऐसे ही लगते हैं इ बहुत पसंद हैं और उसके दर्वाजे जैसे फ्रेंच डोर फ्रेंच विंडो कहते हैं अब आप ये जरूर पुरानी इमारते होंगी इनको इसी तरह से संग्रक्षित रखा गया होगा और आप इन दर्वाज़ों को देखिए हमारे यहां भी था लेकिन सब तोड़ ताड कर दिया हम तोड़के मौल बना देतेे हैं फिर कहते हैं कोरीडूर है फिर भागे भागे जाते हैं सेल्फी खचाने के लिए पर इन लोगों ने भी तो अपने शेहर में मौल बनाए हैं दुकानों को देखिए कितनी खुब्सूर्ती से बनाया है थोड़ा सॉंदर हमारे य हिंदी बोलती हो जा रही है छुट्टियों की शिकायत कर रहे हैं जीवन से परशान होंगी मेरी तरह लेकिन आप देखिए एक दर्वाजे को कितने करीने से बनाया गया है यह कोई चॉकलेट की दुकान हो गई उस उस दुकान को देखिए कि बाहर का जो लुक है वो कितना बदराती थी मगर अब इस तरह के चीजें सब ढभा दिगई हैं बदल गई हैं मगर पैरिस में यह बचा हुआ इसी के लिए तो लोग दुनिया भर से आते हैं इसे देखने के लिए इस शहर को महसूस करने के लिए मगर हम भाई लोग क्या कर रहे हैं तोड़ दे रहे हैं बनारस की गलियों में जिस तरह का डिस्ट्रक्शन हुआ है विध्वन्स हुआ है उसको हम विकास बना दे रहे हैं कुछ बोलने जाए तो धर्म की लाठी लेकर आ जाते हैं तो ठीक है भाई नहीं बोलेंगे लिकिन आपने उस बनारस का भी क्या किया क्या आपने उसके कुछ पारंपरिक स्वरुक को बता बचा कर रखा है जिस क्योटो के नाम पर बनारस में विकास और यह कॉरिडोर की संस्कृत ही आई लाई गई अब देखे किस तनी खुशुरत बेंद की कुरसियां है ना हमारे यहां बेंद की कुरसियां कौन रखेगा अब वो पुरानी चीज पर और सडक को देखते हुए यह कूछी लगी हो कि यह लोग यहां ऐसे बैठे हैं बैठे रहे रहते होंगे और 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 यहां से बैठ कर शहर को देखते होंगे आती जाती गाडियों को देखते होंगे तो मैं भी थोड़ा बैठ कर इस व्यू का अंदाजा लेना चाहत तो आप इस तरह से बैठ कर खा सकते हैं, तो इनको अपनी हवा पर, अपने पानी पर कुछ भरोसा होगा कि आप खुले में इस तरह से बैठ कर खा सकते हैं, वेंजनों की कमी हमारे यहां नहीं है, तो मैं सौंदर बोध की बात कर रहा था, सौंदर बोध हमारे यहां कम नहीं है मगर वो सब ऐसा लगता किताबों में है एक दूसरे को कम तर बताने के लिए है जगड़ा करने के लिए है मगर हमारे शहरों की बनावट में इन सब चीजों में वह सौंदर इबुद आपको दिखेगा नहीं यह बड़ी समस्या है कि आप उसका करेंगे क्या तो या उसका प्रदर्शन नहीं दिखता है कुछ-कुछ दुकानों में दिखता है कलाकृतियों में दिखता है इतना जादा महिमा पाए है इन लोगों ने भी देखिए दिवारों को गंदा किया है यह भी एक अंतराश्विय संस्कृति है दिवारों को पूर देना पोस्टर बना देना चीजों को लिप देना लेकिन कि आप देखिए इस तरह अभी जादा नहीं चल्ँए तो मुझे यह ग़ी में आपको ले जाते हूं यहां खत्म करने चलिये सह किसी गली में सुबह के वक्त आप जागे हूं और चलते वो शहर को महसूस कर रहे हूं यह काम आपने कब किया था और कब करते थे कितने दिनों से ये करना आपने छोड़ दिया है इन सारे सवालों को सोचिएगा कि हम किसी शहर को दूर जाते हैं बहुत महसूस करने के लिए लेकिन वो वैसा ही शहर हमारी जिन्दगी के आज पास होता है और आप इस सन्नाटे में वक्त सुबह का है मगर अंदकार नुमा सन्नाटे में आप देखिए यहाँ पर यह गली खतम हो जाती है तो मुझे ऐसे रास्ते पसंद आते हैं कि जहाँ पर कोई रास्ता खतम हो जाता है तो यह आप देखिए यह यह दिवारों पर चित्रकारियां बनाई गई हैं और यहाँ पर जरूर शाम के वक्त या दोपहर के वक्त नौजवान जमा होते होंगे ऐसी गलीों के आखरी सिरे पर जमा होने वाले लोगों की कल पनाएं हम सब की जिन्दगी का ह हिस्सा रही है नहीं से कोई घंटी बजा रहा है हमारी फित्रत का आदमी है मगर यह खिरकी देखिए कितनी सुन्दर है और बस कोई डोबर मैं ना छोड़ दे मेरे ऊपर तो इसलिए भी मैं यहां से रुखसत हो रहा हूं आए हैं पहरे सुनने के लिए पता चला की कुता क काटने का इंजेक्शन लगवा रहे हैं और हम रुजाला में छप रहे हैं कि इनको कौन सा बुल होता है वो काट लिया है तो हम अपना रास्ता यहां से बदल रहे हैं और फिर से वापस होखे सड़क की तरफ आ रहे हैं तो भाई लोगों बड़ा मजा आ रहा है एक शहर के पुराने किरदार को देखने का यही मजा बनारस में आया करता था अब भी आया करता होगा कुछ सड़के बन गई हैं जिसे लोग अब विकास विकास कर रहे हैं सायद ठीक ही समझते होंगे लेकिन उमीद करता हूँ कि उनमें ये बोध रहा होगा कि जो कॉरिडोर के नाम मौलनुमा विकास आ रहा है वो सड़के चोड़ी करने के लिए आ रहा है या बहुत सारी पुरानी ऐसे खुसरत इमारतों को दखा देने के लिए आ रहा है तो फिर एक सवाल अपने आप से पूछिए कि पैरिस में तो ऐसा नहीं किया पैरिस में तो अपनी इन पुरानी इ आगे कि आप उसी पैरिस में आए हैं जिसके बारे में आपने असंखे किताबे देखी हैं, किसे देखे हैं, फिल्मे देखी हैं और बहुत सारी कहानियां, बहुत सारी गाने, बहुत सारी चीज़ें आपने देखी हैं, तो इस इमारत में देखिए किसके ख्रीकियां कितनी ख खुबसूरत हैं है ना अब इसी बालकनी से अगर आप खड़े होते 14 फरवरी के दिन और कोई आप के लिए मुस्कुरा रही होती नीचे तो कितना मज़ा आता क्या क्लिक तस्वीर बस बसती लेकिन क्या ही मज़ा आएगा ऐसी कलपना करते समय अब तो हालत यह हो गई है कि अगदल वालों की लाठी के नहीं कर सकते हैं इतनी बात आप समझ जाएए आपने इस हिंदुस्तान को इस भारत को इस स्थिति में पहुंचा दिया है कि प्रेम करने की कलपना में एक लाठी वाला जरूर होता है जो पीछे खड़ा होता है या वो कहीं से आ रहा होता है या असकार